नमस्कार, मैं संजय सनम, यूट्यूब के सभी व्यूवर्स का हृदय से अभिवादन। व्यूवर्स, आज का वीडियो ज्योतिष में बाधक ग्रह किस तरह हमारी ज़िंदगी पर प्रभाव डालते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि ज्योतिष में 12 राशि, 12 लग्न, 27 नक्षत्र, यानी 12 लग्नों में पूरी दुनिया की जन्म कुंडलियां हैं और हर व्यक्ति की जन्म कुंडली में कोई ना कोई ग्रह कारक है, कोई अकारक है, कोई बाधक है, कोई मारक है। मारक ग्रहों के बारे में बात बहुत ही स्पष्ट है कि जन्म लग्न का दूसरा भाव और सातवां भाव ये मारक कहा जाता है। लेकिन बाधक ग्रह में अभी भी बहुत सारी विवेचना ऐसा लगता है कि जैसे कयास के रूप में हो रही है, संभावनाओं के साथ हो रही है। बाधक ग्रहों के बारे में ज्योतिष विद्वानों की अपनी अपनी राय है, अपने अपने विचार हैं, अपने अपने अनुभव हैं। और यहाँ पर जब बाधक ग्रह की हम बात करते हैं तो आज मैं चार लग्नों की बात करूंगा। यानी चार लग्न में सबसे पहले चर लग्न। चर लग्न मतलब मूवेबल साइन। और मूवेबल साइन की जब हम बात करते हैं तो अगर आपका जन्म लग्न मेष है, यानी शुरुआत अगर एक नंबर से होती है तो आपका लगन चर लग्न है, मूवेबल है। और अगर आपका जन्म लग्न कर्क है तो भी आपका जन्म लग्न मूवेबल है। इसी तरह तुला और मकर, यानी ये चार लगन मूवेबल है। और कहा जाता है ज्योतिष शास्त्र में कि चर राशि के जो लगन होते हैं वहां पर बाधक स्थान एकादश भाव होता है। अब आप देखिए, एकादश भाव जिसे लाभ स्थान कहा जाता है, अगर जन्म कुंडली में एकादश भाव में बहुत सारे ग्रह बैठ जाएं तो प्रथम दृष्टया ये कहा जाता है कि आपको बहुत सारी विधियों से, बहुत सारे तरीकों से, एक से अधिक माध्यम से आपको धन लाभ होगा, आपकी मन की इच्छा पूर्ण होगी, आपको मित्रों के द्वारा लाभ मिलेगा, आपको बड़े भाई के द्वारा लाभ मिलेगा। ये प्रथम दृष्टया बात कही जाती है। लेकिन अगर आपका जन्म लग्न चर है तो फिर एकादश भाव का मालिक कहीं ना कहीं आपके लिए बाधक ग्रह की संरचना में उपस्थित है। अब आप देखिए, अगर आपका लगन मेष है तो मेष लगन में एकादश स्थान का मालिक शनि होता है। और शनि यानी 10वें भाव का मालिक, स्टेटस का मालिक, कर्म क्षेत्र का मालिक, 11वें भाव यानी लाभ स्थान का मालिक, तो मेष लग्न की कुंडली में शनि दसम और एकादशम दोनों स्थानों का मालिक होता है, लेकिन चर लग्न होता है, इसलिए यहाँ इसे बाधक कहा जाता है। मेष लग्न के हिसाब से अगर हम बात करें कि मेष लग्न का मालिक मंगल होता है और बाधक जो ग्रह है वो शनि होता है, तो मंगल और शनि की शत्रुता वो हम सब जानते हैं, इसलिए यहाँ पर अगर शनि को बाधक कहा जाता है तो फिर वो बहुत ज़्यादा कहीं आपत्तिजनक नहीं है। लेकिन अब सवाल ये है कि शनि बाधा कहाँ उपस्थित करेगा। अगर शनि लाभ स्थान में उपस्थित है तो क्या वो वहाँ बाधा उपस्थित करेगा, या शनि 1 से लेकर के 12 भावों में जहाँ भी उपस्थित है वो उस ग्रह के लाभ आने से रोकेगा, उस भाव के लाभ आने से रोकेगा, या फिर लगन भाव में स्थित है तो लगन भाव को वो सबसे ज़्यादा प्रभावित करेगा। अब बहुत सारे ज्योतिष विशेषज्ञों की अपनी अपनी राय है, अपना अपना मत है। कुछ ज्योतिष विशेषज्ञ ये मानते हैं कि बाधक ग्रह जहाँ उपस्थित होते हैं, यानी जन्म कुंडली के जिस भाव में उपस्थित होते हैं वो उस भाव में फल देते हैं, यानी उस भाव में वो बाधा उत्पन्न करते हैं, उस भाव के लाभ आने से रोकते हैं। कुछ ज्योतिष मित्र ये मानते हैं कि जहाँ बाधक ग्रह जिस भाव से, यानी वो जिस भाव का कारक है, यानी अगर एकादश भाव का कारक है तो वो कहीं भी बैठा हो लेकिन वो प्रभाव एकादश स्थान का ही देगा। यानी अगर लाभ भाव की बात है तो लाभ भाव में बाधक बनेगा, अगर भाग्य भाव की बात है तो भाग्य भाव में बाधक बनेगा, अगर सप्तम स्थान की बात है तो फिर आपके व्यापार, आपके पार्टनर, आपकी पत्नी, साझेदार, यहाँ पर वो बाधा की सृष्टि करेगा। अलग अलग मत हैं और कहीं पर इतना विरोधाभास भी है। जैसे जैसे हम पार्ट 2 में आगे जाएंगे, जब हम स्थिर लग्न की बात करेंगे तब आपको पता चलेगा कि बाधक ग्रहों की जब बात की जा रही है तो कितना विरोधाभास है, यानी कितने शुभ योगकारी ग्रह भी वहां पर बाधकेश के रूप में आते हैं। कुछ ज्योतिष मित्र ये भी कहते हैं कि बाधक ग्रह लाभ की बाधा नहीं करता, बाधक ग्रह आपके शरीर में आयुष्य की बाधा कर सकता है। यानी जब आप बीमार होते हैं और अगर उस वक्त मार्केश की दशा होती है, दृष्टि होती है या मार्केश की युति होती है, मार्केश का प्रभाव होता है और वहाँ पर कहीं बाधक ग्रह की दशा भी आ जाती है तो फिर वो आपके जीवन के लिए बहुत खतरनाक हो सकती है। तो चलिए अपन सबसे पहले बात करते हैं मेष लगन के लिए। मेष लगन के लिए बाधक ग्रह है शनि, और शनि बाधक है तो शनि फिर 10वें भाव यानी आपके स्टेटस, आपके प्रमोशन यहाँ पर बाधा करेगा। लाभ भाव यानी आप को जो अपने कर्म क्षेत्र से जो लाभ मिल रहा है उसमें वो बाधा उत्पन्न करेगा। और एकादश भाव जिस स्थान का कारक है, जहाँ जहाँ का कारक है, वो उस स्थान की बाधा उपस्थित करेगा। ठीक इसी तरह से कर्क लगन की बात करते हैं। कर्क लगन में शुक्र, अब शुक्र को अगर देखा जाए तो शुक्र कर्क लगन में चौथे स्थान का मालिक है और चौथे स्थान के साथ साथ ये मालिक हो जाता है आपका एकादश भाव का। तो शुक्र जब यहाँ पर है, शुक्र जब यहाँ पर है तो फिर वो चतुर्थ और एकादश यानी दोनों में कहीं ना कहीं वो बाधक सृष्टि करेगा। जिस तरह से मेष लगन में शनि 10th और 11th जिस जिस भाव का कारक है वहां पर वो बाधा की सृष्टि करेगा। उसके बाद हम चलते हैं तुला लगन में। तुला लगन में सूर्य, शुक्र का लगन और सूर्य एकादश भाव का मालिक, शत्रुता सामने है, इसलिए बाधक यानी विपरीत फल अगर देगा तो उसमें कहीं कोई विरोधाभास नहीं है। एकादश भाव का मालिक है यानी लाभ भाव का मालिक है तो लाभ स्थान के लिए बाधक करेगा और सूर्य कारक है। एक बात मैं इसमें और जोड़ दूं कि ये ग्रह जिस के कारक होते हैं विशेष रूप से वो बाधा वहाँ से भी आ सकती है। आपको सरकारी प्रशासनिक कार्यों में भी कहीं बाधा आ सकती है। अगर आप कोई टेंडर का काम कर रहे हैं, अगर कोई सरकार के क्षेत्र का आपका कोई काम है, सरकारी प्रमोशन की बात है, तो वहाँ पर भी आपको बाधा मिल सकती है। लेकिन सूर्य की जब बात हो रही है तो सूर्य प्राण का भी मालिक है, तो यहाँ पर वो शरीर के लिए भी, अगर जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि बाधक ग्रह शरीर के लिए जो है बाधा की सृष्टि कर देते हैं। अगर ऐसी स्थितियां बनती है जब आपकी दशा मार्केश की होती है, मार्केश के साथ बाधकेश की भी दशा अंतर प्रत्यंतर कहीं जुड़ जाता है, तो फिर वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव वहाँ पर हो जाती है। तो तुला लगन के लिए सूर्य एकादश भाव के मालिक और एकादश स्थान यानी बाधा का, तो ये बड़े भाई के लिए बाधक है, ये लाभ के लिए बाधक है और सरकारी लाभ को भी इससे आप देख सकते हैं। सरकारी सहायता, सरकारी लाभ, सरकारी सुविधा को भी आप यहाँ से देख सकते हैं। चौथा लगन है मकर।
यह शनि का लग्न है और यहाँ पर मंगल चतुर्थ और एकादश भाव का मालिक है। तो चूंकि मंगल एकादश भाव का मालिक है, चर लग्न है, इसलिए मंगल यहाँ पर बाधकेश के रूप में सामने आता है। और जैसा कि हम जानते हैं कि मंगल और शनि की आपस के जो संबंध हैं वो भी जग जाहिर हैं। लेकिन यहाँ पर देखने की बात यह है कि ये बाधक ग्रह जो है अपनी जो दूसरी राशि है, हो सकता है कि वहाँ पर भी उनके लाभ को भी ये कम करें। अगर यहाँ पर मैं मंगल की बात करता हूँ तो मंगल चूंकि चतुर्थ भाव का भी मालिक है, इसलिए मंगल का प्रभाव वहाँ पर भी पड़ सकता है, यानी चतुर्थ भाव के लाभों में कमी करना। इसके साथ साथ ये जो राशियाँ होती है अग्नि तत्व की, पृथ्वी तत्व की, वायु तत्व की, जल तत्व की, तो उनके प्रभाव भी कहीं ना कहीं इनके साथ जुड़ जाते हैं। तो कुल मिलाकर व्यूअर्स, यह था विवेचन चर लग्न में जो बाधक ग्रह होते हैं वो कौन कौन से होते हैं और वो किस तरह से प्रभाव डालते हैं। मैं फिर कहूँगा कि अभी ये विवेचना शोध के रूप में चल रही है। अभी एकदम ऐसा कोई स्टेटमेंट तार्किक रूप से नहीं आया है कि ये जो बाधक ग्रह है वो यहीं पर प्रभाव डालेंगे, यही उनके गुण आएंगे। लेकिन अपने अपने अनुभवों के आधार पर हमारे ज्योतिष मित्र की अपनी बात है, वो आप YouTube में सुनते रहे हैं। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।